सेंटर ड्यूस कॉलेज को भारस सरकार के सिक्षा मंत्राले के नवाचार पईशत अथा खिल भार्ट्य तक्नीकी सिक्षा पईशत के द्वारा स्वधेसी खिलोने उद्योग को प्रोसाहित करने के लिए ट्वाय काथन 2021 कारेकरम को आजित करने का अवशर मिला है जिसके ग्रैंड फिनाले का उद्गाटन 22 जून को ऑनलाइन माध्यम से किया गया जिसके संबंध में सेंटर ड्यूस कॉलेज के प्रचार या प्रोफेसर जे की लाल ने बताये कि ट्वाय काथन प्रधानमंत्यू नरेन रमोदी के खिलोने उद्योग में वोकल फोर लोकल वि कॉलेज नोडल केंद्र पर कुल 25 टीमों ने डिज्टल माध्यम से ऑनलाइन प्रतिभाग किया आसा है ट्वाय काथन स्वधेसी खिलोनों में नई विचारवा नई तकनीकी का प्रयोग कर स्वधेसी खिलोनों को विश्व बाजार में प्रतिस्प्रधिये बनाने में सक्ष डॉक्टर जे के पांडे ने बताये कि नोडल केंद्र पर 25 टीमें प्रतिभाग कर रही है इस औसर पर जॉक्टर हरियोम गुपता तथा डॉक्टर आईजैक एल मैथ्यू सोध छात्रा शमात्रपाथी हर्शिता पाथक तथा प्रीती प्राकास मौजूद रहे इस संबंध में गुरकपूर नियूस से बात करते वे कॉलेज के कारेकरम समनवयक डॉक्टर एस डोमिनिक राजकुमार जॉक्टर जे के पांडे और प्रचारिया जॉक्टर जे के लाल ने कहा दो प्रचार जे के लॉक्टर आ हिस जरौ कि ए्टी कि एलूकर ट्राट में तो एलूके झाब इधा मैं रीकृ मों इत्राटों जिंड सस्ता परियुज गौह ऑले हैं ताम आट्राटों तो गौह एलूकंछी संप्क्राटों उनन परोग़ आट्राटों से बस्फ धियत ट्राट करेंग तेजिए प्विए हैं अईपला लोगत परेस्क्तोर कीत थालोस से कुल- primeira. वन inherently पेस्ट इवा कुल-like के गहां एप्टूर प्राइलोस कीनिए. वे जो फुटिए को बाद करना है उसको हम लोग ने तीन के ज़िए चोटे बच्चों के लिए है जो चोटे-चोटे बच्चे हैं वो क्या चाहते हैं उनकी expectations क्या है और वो किन-किन तकनीक को इस्तिमाल करना चाहते हैं उनको हम लोग रखा हुआ है एक है युवाव पिढ़ी का जो की तकनीक को ज्यादा महतु दे रही है और तीसरा हमारा industrial field है कि इंडस्ट्रिय उसको कैसे अपना रही है इन तीनों को समावैसित करके हम लोग की करते हुए यहां की तकनीक को इस्तिमाल करते हुए हम नए तरह के खिलोने मार्केट मिला सकें जससे कि हमारी विदेशों पे निर्भरता कम हो सके और हमें आशा है कि हम लोग इसमें सफल होंगे तियंदेर के कारकरण के प्रशाद है टाइक आथम 2021 की शुरुआत आज से ही हुई है आज सुबेरे इनाग्रेल सेशन था हम लोग का और उसमें गुरक्पर यूनस्टी के साइन्स के दीन प्रफ़सर शांतनी रस्तोगी जी हमारे चीफ गेस थे और प्रफ़सर यादो जो हैड बायो टेटनॉलजी डिपार्टमेंट है ही वस गेस्ट आफ आफ और हम नोडल मिला करके पूरे संपूर्ण भारत से पचीस नोडल सेंटर्स सेलेक्ट हुए हैं और यह एक जॉइन्ट एफर्ट था सभी मिनस्ट्रीज का मिल करके और खास्त और से डिपार्टमेंट अफ एजुकेशनल डिपार्टमेंट अफ टेटनॉलजी और अन्य विभागो ने मिल करके इसका इनोवेटिव लिया और यह बहुत इनोवेटिव स्टेप है जैसा कि हमारे प्रतान मंतरी नरेदर मोदी जी का आवाहन था आत्म निरबर भारत उसको थीम उसी थीम पे अधारित टाइकाथान 21 की शुरुआत की गई और इसमें यह माना जा रहा है कि जि इंडिजिनस जतने भी खिलोने हैं या हम लोग जतने भी इंडिया में यूज करते हैं उसका मैक्समम पार्ट बाहर से ही एक्सपोर्ट होता है और उसकी कॉस्ट लगभग डेर बिलियन यूएस डालर्स होती है तो अगर हम आत्म निरबर बनें अपने यहां के टॉइस लोने भी बनते हैं नॉर्मली हम लोग के हां पुरानी जो परंपराय रही है उसमें लकड़ी और मटी के और इस तरह के लोकल बिटीरियल से खिलोने बनते रहे हैं लेकिन वो आउटडेटेड हो गए हैं आपको याद होगा बच्पन में भी वो तिन पहिये वाली गाड़ पनाए गए हैं हमें गर्फ के साथ मैं यह कहना चाहता हूँ कि उत्तर प्रदेश में केवल और केवल संटाइंडूस को यह सम्मान मिला है इसके लिए मैं अभारी हूँ उत्तर प्रदेश शासन का भी और सिंडरल गौर्मेंट का भी कि उन्होंने हम लोग कोई स्लैक समझा कि यह जिम्मेदारी दी है इसका उद्गाटन हो चुका है डिफरेंट सत्र हैं और यह तीन दिन तक चलेंगे हमें पूरी उमीद है कि इसमें काफी कंसिडरेबल मैटिरियल हमको मिलेंगे और जो हमारे नए इनोवेटिव स्टुडेंट्स हैं जो हमारे नए फर्म्स हैं ट स्टुडेंट्स हैं और क्योंकि हमारे यहां एक अड्वांटेज है कि हम लोग फैशन डिजाइनिंग और टेक्स्टाइल मेकिंग का भी हमारे यहां यूजी सी स्पॉंसर्ड प्रोग्राम चलते हैं तो इसलिए इट विल बी एन अडिशनल बेनेफिट तो दे स्टुडें